Good morning students, LAKSHYA में आप सभी का स्वागत है। मैं एस के भारती आज आप लोगों के सामने FOEEE के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस लेके आया हूँ। आपके एग्जाम में ये क्वेश्चंस एकदम रहेंगे, नेसेसरी है, यही क्वेश्चंस रहेंगे। आप मेरे इस क्वेश्चंस के अकॉर्डिंग अपनी प्रिपरेशन कर सकते हैं। बहुत सारे स्टूडेंट का डिमांड आ रहा था कि सर आप चैप्टर वाइज यानी यूनिट वाइज हमें इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दे देते तो पढ़ने में ज़्यादा आसानी होती। तो वही लीजिए, आपके सामने यूनिट वाइज करके मैंने सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस आपके सामने बनाए हैं। एक एक करके क्वेश्चन को पढ़ते हैं। मैं जिस क्वेश्चन पे ज़्यादा वेट दूँगा, ज़्यादा वेट दूँगा, मैं बोलते समय आपको ध्यान रखना है कि वो क्वेश्चन एग्जाम का सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होगा। उस क्वेश्चन को किसी भी स्थिति में नहीं छोड़ना है, आपको याद कर जाना है, रट जाना है, समय कम है तो, या पूरी तरीके से समझ के एग्जाम में लिखना है। चलिए, तो यूनिट वन, यूनिट वन में, ठीक है, आप चैप्टर का नाम जान रहे हैं, overview of electrical and electronics component and signal. इसमें पहला जो क्वेश्चन आएगा, explain active and passive component with example. Explain active and passive component with example. एक बात बोलूं, अगर मैं इस क्वेश्चन को मोस्ट वीवीआई बोलते हैं इसको, ठीक है, या इसको आप 5 स्टार लगा लीजिए। 5 स्टार का मतलब बहुत सारा इसको तमगा मिल चुका है, मतलब ये क्वेश्चन नहीं छोड़ना है, ये क्वेश्चन रहेगा ही एग्जाम में, इसको नहीं छोड़ा जाता है। सर क्या बोल रहे हैं, मतलब इसमें क्वेश्चन घुमा के आता है। कभी-कभी क्या आएगा, एक्टिव, एक्टिव, ठीक है, एक्टिव और पैसिव, एक्टिव और पैसिव, एक्टिव और पैसिव में डिफरेंस आएगा। यही क्वेश्चन डिफरेंस के रूप में दे देगा, बोलेगा write the difference between active component and passive component. तो ये क्वेश्चन वही है, अगर मतलब आप अगर एक्टिव को पूरा पढ़ रहे हैं तो एक साइड एक्टिव कर दीजिए और एक साइड पैसिव कर दीजिए, तो ये क्वेश्चन तो एकदम नहीं छोड़ के जाना। ऑब्जेक्टिव भी क्वेश्चन रहता है, ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन इसी से रहता है, दो या एक ऑब्जेक्टिव रहता है, इसलिए ये क्वेश्चन को एकदम नहीं छोड़ना है। आगे बढ़ते हैं, what is PN junction diode, also defined depletion region and barrier potential. Yes, PN junction diode क्या है और ठीक है डिफाइन क्या करना है, डिप्लीशन रीजन के का डेफिनेशन पढ़ लेना है और बैरियर पोटेंशियल का डेफिनेशन पढ़ लेना है। ठीक है, देख लीजिए, डिप्लीशन रीजन का डेफिनेशन पढ़ लेना है और बैरियर पोटेंशियल का डेफिनेशन पढ़ लेना है। मैंने आपको सेमीकंडक्टर पढ़ाया है, सेमीकंडक्टर में डिप्लीशन रीजन, अ, सेमीकंडक्टर के अंतर्गत पीएन जंक्शन डायोड आया है और उस पीएन जंक्शन डायोड में डिप्लीशन रीजन आया है और बैरियर पोटेंशियल आया है। मैं पीएन जंक्शन डायोड का सिंबल भी बताया हूं, सिंबल के साथ-साथ उसका क्या डेफिनेशन है वो भी मैं बताया हूं। ये भी इंपॉर्टेंट है, इंपॉर्टेंट है, आप इसको नहीं छोड़ेंगे। ठीक है, जिसने क्वेश्चंस को मैं इंपॉर्टेंट लगा रहा हूं उस क्वेश्चन को किसी भी स्थिति में आप नहीं छोड़ के आ रहे हैं। अगर आप छोड़ के आ रहे हैं तो आप खुद जिम्मेवार बनिएगा।
आते हैं, ठीक है, ये दो क्वेश्चंस आप किसी भी स्थिति में नहीं छोड़ेंगे, ठीक। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं कि क्वेश्चन नंबर तीन चार पाँच छः आपके सामने दिख रहा है, हालाँकि मैं इसको पहले मिटा दूँ। हाँ चलिए, तीन चार पाँच छः, यस। तीसरा नंबर क्या कहता है, define biasing of PN junction diode. Define biasing, biasing question आ सकता है, बाइसिंग क्वेश्चन आ सकता है, यस बाइसिंग। इसमें बाइसिंग दो तरह के होते हैं, फॉरवर्ड बाइसिंग और रिवर्स बाइसिंग। मैंने बताया था, यस बाइसिंग फॉरवर्ड बाइसिंग और रिवर्स बाइसिंग, ठीक है। तो फॉरवर्ड बाइसिंग रिवर्स बाइसिंग को खाली डिफाइन कर लीजिए, ये क्वेश्चन ऐसा ही याद हो जाता है, इसमें कोई दम नहीं है, इसमें कोई बहुत बड़ा प्रॉब्लम नहीं है, इसलिए ठीक है इसको एक बार जरूर पढ़ लीजिएगा। मेरे तरफ से दो टिक है का मतलब इंपॉर्टेंट है। Explain the working of forward bias PN junction diode, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत इंपॉर्टेंट है। फॉरवर्ड बायस के केस में डायोड कैसे काम करता है, पूरा क्रियाकलाप बताएँ, वर्किंग बताएँ, ठीक। क्या रिवर्स बायस नहीं आएगा? नहीं, हम ऐसा नहीं बोले, हम बोल रहे हैं कि फॉरवर्ड बायस जब पढ़िएगा उसी समय थोड़ा सा रिवर्स बायस को देख लीजिएगा, दोनों में बहुत ज्यादा अंतर है नहीं, ठीक है। तो अगर दोनों को समझ रहे होंगे आप क्वेश्चन, अगर मेरे टॉपिक्स को समझे होंगे, दोनों में एकदम माइनर डिफरेंस है। तो जब एक पढ़ रहे हैं तो दूसरा थोड़ा सा बढ़ के पढ़ लेने में क्या जाता है, लेकिन मेरे अनुसार से वर्किंग ऑफ फॉरवर्ड बायस ही आएगा, फॉरवर्ड बायस ही आएगा, और ये बहुत इंपॉर्टेंट के कैटेगरी में मैं रख रहा हूँ। आगे explain the working of reverse bias PN junction diode, मैंने डाल दिया देखिए, बट हम फॉरवर्ड बायस को ज्यादा वेट दे रहे हैं, रिवर्स बायस को वेट नहीं दे रहे हैं, ठीक है। आप एग्जाम में मेरे अनुसार से चल सकते हैं, लेकिन अगर आप थोड़ा इंटेलिजेंट हैं तो रिवर्स बायस को जरूर पढ़ लीजिएगा। Explain VI characteristic of PN junction diode, उम्मीद नहीं है कि ये क्वेश्चन देगा, लेकिन आप इसको एक बार इन डायोड के ये तीन क्वेश्चन यानी चार क्वेश्चन को पढ़ लीजिएगा तो डायोड से एक भी क्वेश्चन नहीं छूटेगा, ठीक है। Explain VI characteristic of PN junction diode, explain but not, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। इसको मैं, अ, चार टिक तो इसको दो टिक, इसको एक टिक लगा रहा हूं, मतलब क्वेश्चन का वेटेज समझ सकते हैं कि किस क्वेश्चन को मुझे पढ़ के ही जाना है, ठीक है। एकदम समय कम है और हम किसको देख के जाए, ऐसे मैं तो कहूँगा कि सब पढ़िए, मेरे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की सीरीज में है, इसलिए सभी को पढ़ना है। चलिए यहाँ के बाद आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के तरफ, ठीक। आइए, what is BJT, what is BJT, define its type. Yes, BJT क्या है और इसके प्रकार को बताइए। बीजेटी के दो प्रकार मैंने पढ़ाए थे, एक का नाम है एनपीएन, यस, और एक का नाम है पीएनपी। क्या ये इंपॉर्टेंट है? तो मैं बोलूंगा यस, ये इंपॉर्टेंट के कैटेगरी में चला जाएगा, आप इसको जरूर पढ़ के जाएंगे। बीजेटी के बारे में लिखने के लिए आता है। Explain transistor configuration, also its draw symbol.
तीन तरह के कॉन्फ़िगरेशन बताए गए हैं, कॉमन बेस, कॉमन इमीटर और कॉमन कलेक्टर। तीनों कॉन्फ़िगरेशन का सर्किट ड्रॉ बनाना है सिंबल के साथ, ठीक है, और इसका सिंबल भी, explain the transistor configuration, also draw its symbol, ठीक है, इसके सिंबल को भी बनाना है, मतलब सर्किट डायग्राम पूरा ड्रॉ करना है common base, common emitter, common collector का, ठीक है। ओके, एक्सप्लेन द वर्किंग, क्या ये इंपॉर्टेंट है? यस सर, ये भी इंपॉर्टेंट है मेरे अनुसार से। Explain the working of NPN transistor, ये बहुत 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 इंपॉर्टेंट है। इसको अगर स्टार लगा दें और डबल टिक, ट्रिपल टिक, चार टिक लगा दें, कोई गलती नहीं होगा। क्या वर्किंग ऑफ एनपीएन आएगा? अब इसमें भी क्वेश्चन उठता है कि एनपीएन आएगा, तो मैं फिर से बोलूंगा, अगर आप एनपीएन पढ़ रहे हैं तो पीएनपी में बहुत थोड़ा सा अंतर है। पीएनपी जैसे जैसे सुनो, एनपीएन जब पढ़ते हो तो उसमें इलेक्ट्रॉन दौड़ता है एन टाइप सेमीकंडक्टर से, तो पी टाइप में होल दौड़ता है। अगर इलेक्ट्रॉन होल की जानकारी थोड़ी सी है तो जैसे जैसे एन टाइप का जहां जहां इलेक्ट्रॉन लिखते हैं वहां होल कर देना है, जहां जहां होल लिखते हैं वहां वहां इलेक्ट्रॉन कर देना है। एक बार पढ़िएगा तो आपको तुरंत समझ में आ जाएगा कि हम बोलना क्या चाह रहे हैं, इसलिए ये क्वेश्चन को जरूर पढ़ के जाइएगा। यहाँ पर पीएनपी भी आ सकता है, तो इसका मतलब नहीं कि एनपीएन आया तो सर पीएनपी याद नहीं है हमको, एकदम याद होना चाहिए। पीएनपी और एनपीएन दोनों एक जैसा है, दोनों का वर्किंग एक जैसा है, ठीक है। दसवां नंबर है explain the working of PNP. देखिए मैंने एनपीएन और पीएनपी दोनों एक अगल बगल लिख दिया है, तो मान के चलिए कि एक, एक पढ़िएगा तो दूसरा भी पढ़ने के लिए मिल जाएगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के कैटेगरी में आ रहा है। आइए दस के बाद ग्यारह नंबर, बारह नंबर, तेरह नंबर, चौदह नंबर, ठीक है। हाँ चलिए यहाँ तक पढ़ते हैं इसको पहले ग्यारह नंबर से। क्वेश्चन क्या है पढ़िए। What is JFET, write its type and draw its symbol. ठीक है, जेफेट क्या है, इसके टाइप्स को लिखिए और इसके सिंबल को बताइए। जेफेट क्या है, एकदम इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के कैटेगरी में जाएगा, और इसके सिंबल को लिखिएगा और इसके टाइप्स को भी बताइएगा। ठीक है, इसके टाइप्स दो तरह के टाइप होते हैं, N channel JFET, P channel JFET, yes सही समझे। और इसका explain the working of N channel JFET, yes ये तो बहुत स्टार भी लगा दे रहे हैं और, और इसको मैं टिक भी मार दे रहा हूँ। ऐसा है कि इसको छोड़ना ही नहीं है क्वेश्चन को। इसका अब देखिए एन चैनल मैंने दिया तो पी चैनल भी दे दिया है, तो किसी एक को पढ़िएगा तो दूसरा अपने आप समझ आ जाता है कि एन चैनल में होल दौड़ रहा है, एन चैनल में इलेक्ट्रॉन दौड़ रहा है और पी चैनल में होल दौड़ रहा है। मैंने इन सब चीजों को जब मेरे टॉपिक्स मेरे नोट से पढ़िएगा एग्जैक्टली सेम ऑपरेशंस मिलते हैं, कहीं कोई अंतर नजर नहीं आता। एन टाइप का जैसे जैसे वैसे पी टाइप का, सिर्फ एन टाइप में इलेक्ट्रॉन दौड़ रहा है लिखेंगे तो वहां पर होल दौड़ रहा है लिखेंगे, एकदम बाकी लैंग्वेज सब सेम। तो आपको एक का याद हो जाएगा तो दूसरा भी याद हो जाएगा, थोड़ा सा पढ़ने का खाली रहता है। चलिए नेक्स्ट आगे की बात करते हैं, ठीक है, चौदह नंबर पे चलते हैं, चौदह, पंद्रह, सोलह, सत्रह। देखिए write the difference between BJT and FET. एक बात बोले, ठीक है, अगर आने का होगा तो ये क्वेश्चंस को देगा। आप बीजेटी, बीजेटी वर्सेस एफईटी को एक बार जरूर पढ़ लीजिएगा, ये दोनों के बीच में अंतर क्या होता है पूछ सकता है, पूछना नहीं पूछेगा ही, ये इंपॉर्टेंट है। बीजेटी और फेट में अंतर बहुत कॉमन क्वेश्चन है, बहुत बार ये क्वेश्चन पूछा जाता है और आप इसको नहीं छोड़ेंगे। बीजेटी और फेट में अंतर क्या होता है, क्लासीफाई, अब आइए ये तो हो गया यहाँ तक, इसी में आगे बढ़ते हैं। Classify electrical energy sources and define each. बाबू ये क्वेश्चन ना ऐसा बोलूं कि आप एग्जाम में कॉपी मिला और लिखना शुरू कर देना है, ठीक है। इलेक्ट्रिकल एनर्जी सोर्सेस को डिफाइन करना है, इलेक्ट्रिकल एनर्जी सोर्सेस को डिफाइन करना है, ठीक है, मानी क्लासीफाई करना है और डिफाइन करना है। क्लासीफाई मतलब बंटवारा करना है और उसको फिर एक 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 पार्ट को डिफाइन भी करना है। तो कैसे हम बंटवारा करते हैं इलेक्ट्रिकल एनर्जी सोर्सेस को और उसको फिर परिभाषित भी करना है। ये क्वेश्चन कॉपी मिला और लिखना शुरू, कॉपी मिला और लिखना शुरू। Define AC signal, DC signal आएगा, एकदम आना चाहिए, ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत आसान है, इसको कौन छोड़ता है। आज नहीं, बचपन से ही हम लोग को एसी और डीसी पढ़ाया जा रहा है, अल्टरनेटिंग करंट और डायरेक्ट करंट में कौन नहीं लिख पाता है, लेकिन थोड़ा अच्छे से मेरे नोट्स को पढ़ के जाइएगा तो एकदम तरीके से लिखिएगा, मजा आएगा आपको लिखने में। ओके, आगे next, define periodic and non periodic signal. Define periodic and non periodic signal, ये भी आने की पूरी संभावना है, दोनों के बीच में डिफरेंस दे सकता है। Write the difference between periodic signal and non periodic signal, write the difference between AC signal and DC signal, ऐसे क्वेश्चन भी पूछ सकते हैं। देखिए क्वेश्चन पूछने के तरीके को हम लोग नहीं जज कर सकते हैं, लेकिन कौन सा क्वेश्चन पूछ रहा है मैं जरूर बता रहा हूँ। एसी और डीसी पढ़ के गए, अब अंतर पूछ दिया, ठीक है, यहाँ से आप अंतर भी लिख पाएंगे। अंतर में खाली बीच में ऐसे लाइन खींच देने से अंतर हो जाता है, और अगर आप उसको पैराग्राफ में लिख देंगे तो वो डिफाइन हो जाएगा। यस, चलिए यहाँ तक तो हो गया आपके पास। आइए आ, दूसरा एक, एक और क्वेश्चन बच गया, एक्सप्लेन सोर्स ट्रांसफॉर्मेशन। पहले मैं आपको बताऊं, मैं एक बात बताऊं कि ये सोर्स ट्रांसफॉर्मेशन आपकी जिंदगी का सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। हिंदी लिख सकते हैं, ठीक है, यहाँ लिख सकते हैं आपको हिंदी में, सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है, सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, हम इसको नहीं छोड़ेंगे। मतलब सोर्स ट्रांसफॉर्मेशन एकदम इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। सोर्स ट्रांसफॉर्मेशन का मतलब होता है मेरे पास वोल्टेज सोर्स है, कौन सा सोर्स? वोल्टेज सोर्स, तो मैं उसको करंट सोर्स में बदलूंगा, वोल्टेज सोर्स को करंट सोर्स में बदलूंगा और करंट सोर्स को वोल्टेज सोर्स में बदलूंगा, वोल्टेज सोर्स को करंट सोर्स में बदलूंगा और करंट सोर्स को वोल्टेज सोर्स में बदलूंगा। एग्जैक्टली वोल्टेज सोर्स और करंट सोर्स आपके सामने दिख रहा है।
मतलब इसको बदलने के लिए सिखाऊँगा, आप सीख सकते हैं बहुत अच्छे से। सोर्स ट्रांसफॉर्मेशन, क्या ये वीवीआई है? अरे मोस्ट वीवीआई है एकदम। इसको ऐसे कहेंगे कि पाँच स्टार दे दो, छह स्टार दे दो, मतलब ये क्वेश्चन एग्जाम में आया है, आया है, पीछे आया है और आएगा, ठीक है, इसलिए इसको आप एकदम पढ़ के जाएँगे। चलिए ये था यूनिट नंबर वन का क्वेश्चन। यूनिट नंबर टू पे चलते हैं, क्योंकि हम लोग इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पढ़ रहे हैं तो बहुत जल्दी जल्दी निकाल रहे हैं, क्योंकि हमें इस आंसर मिलेगा तब हम स्लो चलेंगे। अभी आप खाली क्वेश्चंस देखते जाइए और जो जो क्वेश्चन हम बोल रहे हैं उसको आप अच्छे से नोट खाली करते चले जाइए। Unit number two, overview of analog circuit. Yes, overview of analog circuit में सर हमें क्या क्या पढ़ना है ये बताइए। तो चलिए पहला question, what is op amp, write its application. Yes, ये इसमें, इसमें का सब क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, मैंने कोई क्वेश्चन छोड़ने निकले नहीं बोलूँगा, फिर भी पढ़ता हूँ। What is op amp, operational amplifier क्या है और इसके एप्लीकेशंस को बताइए। यानी ऑपरेशनल एम्पलीफायर हमारे लाइफ में कहाँ यूज होता है, ऑपरेशनल एम्पलीफायर हमारे लाइफ में कहाँ यूज होता है, कहाँ कहाँ सर्किट में यूज करते हैं, सभी को एप्लीकेशन में लिखना है और इसका क्या परिभाषा है, ऑपरेशनल एम्पलीफायर क्या है, इसको भी लिखना है। तो क्या ये इंपॉर्टेंट है? तो मैं बोलूंगा मोस्ट इंपॉर्टेंट है। यस, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, वीवीआई है, इसको नहीं छोड़ना है। Write the difference between closed, बाबू ये क्वेश्चन तो एकदम नहीं छोड़ना है, इसको फाइव स्टार नहीं, छह स्टार नहीं, सात स्टार दे रहा हूं, का मतलब ये क्वेश्चन आपको आज रट जाना है। ये क्वेश्चन एग्जाम में पूछ रहा है, यानी क्लोज्ड लूप और ओपन लूप के बीच में डिफरेंस, ठीक है। अगर हम इधर ऐसे लिखें कि क्लोज्ड लूप कर दें और ओपन लूप कॉन्फ़िगरेशन कर दें, ओपन लूप कॉन्फ़िगरेशन, कॉन्फ़िगरेशन बोल रहा हूं, क्लोज लूप और ओपन लूप एक अलग टॉपिक हो गया। Close loop configuration of op amp and open loop configuration, ठीक है, ऑफ ओपैम, ठीक है, ओपैम पढ़ रहे हैं इसलिए तो क्लोज लूप कॉन्फ़िगरेशन और ओपन लूप कॉन्फ़िगरेशन ओपैम में पढ़ाया हूं, वो लिखना है, दोनों के बीच में अंतर आएगा, ये आएगा, ये छप गया है क्वेश्चन, ये रहना ही है, निश्चित है कि ये क्वेश्चन रहेगा, ठीक है। ओपन लूप और क्लोज लूप कॉन्फ़िगरेशन में ये क्वेश्चन रहेगा, ठीक है। तो चलिए क्वेश्चन नंबर दो, क्वेश्चन नंबर दो आपके सामने हो गया। अब थोड़ा सा नीचे जगह नहीं है, तीसरे ऊपर चलते हैं थोड़ा, चलिए इसको आइए। क्वेश्चन नंबर तीन, चार, पाँच, छः, सात, पाँच सात आ गया, छह हट गया। Draw the pin diagram of op amp, ठीक है, आईसी क्या बोल रहा है, ठीक से पढ़िए एक बार, ठीक है। Draw the pin diagram of op amp IC and explain each, एकदम आप इंपॉर्टेंट है, यानी कि जो ओपैम है सेवन फोर वन, सात सौ इकतालीस नंबर का आईसी, इसका पिन डायग्राम के बारे में एक एक पिन को पढ़ाना है, एक एक पिन को बताना है और नाम बताना है, पहले फोटो बनाना है, फिर सब पिन के बारे में लिखना है, उसका काम क्या है, ठीक। तो जनरली ये क्वेश्चंस को वेट कम रख रहा हूँ, कम वेट का मतलब अभी सबसे कम वेट है इस चैप्टर में, पिन को नाम सुन लीजिएगा, खाली नाम जान लीजिएगा। कभी कभी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन इस पिन से देता है, बोले पिन नंबर पांच में क्या है, पिन नंबर चार में क्या है, ऐसे क्वेश्चन देता है, तो ये देने की पूरी संभावना है। Write the ideal and practical characteristic of op amp, इसको नहीं छोड़ना है। ये नहीं छोड़ना है का मतलब ये वीवीआई हो गया, ये क्वेश्चन एकदम वीवीआई हो गया। Write the ideal and practical characteristic of op amp, ये क्वेश्चन एकदम इंपॉर्टेंट है। आइडियल कैरेक्टरिस्टिक और प्रैक्टिकल कैरेक्टरिस्टिक मैंने एकदम लिस्ट बना के दिया है। आइडियल कैरेक्टरिस्टिक में जीरो और इन्फिनिटी वैल्यू करके लिखते हैं और प्रैक्टिकल कैरेक्टरिस्टिक में मान लिखते हैं। जैसे किसी का मान मेगा ओम में है, रेजिस्टेंस का मान तो मेगा ओम में लिखते हैं, जीरो ओम है तो जीरो ओम लिखते हैं, इसकी वैल्यू कल लिखते हैं, ठीक है। तो आइडियल और प्रैक्टिकल दोनों कॉपी में बनाया गया है, इसको भी आप मेरे नोट्स से देख के बहुत अच्छे से पढ़ सकते हैं। तो क्या ये इंपॉर्टेंट है? ये वीवीआई है। How op amp is used as a adder, बाबू ये देखो एक बात बता रहा हूं, इसको पहले मिटाओ, ये मिटाओ, अब जो बताने जा रहा हूं उसको सुनो, ठीक है। पांच छह सात, ठीक है, पांच छह सात आठ नौ, ठीक है, हाँ पांच से छह सात आठ नौ, ठीक है। एक बात और बता देता हूं, ये तीन क्वेश्चन, ठीक है, अगर आपको छह नंबर लाना है ना फिक्स कि हमें छह नंबर पक्का आना चाहिए, तो ये तीनों क्वेश्चन को एक बार बना जाओ। सर तीनों तीनों इंपॉर्टेंट है, हाँ, मतलब इसमें से कौन आएगा मेरे को तो पता नहीं है, इतना तय है कि इन तीनों में से एक छह नंबर का क्वेश्चन रहेगा। अब सर कौन रहेगा ये पता होता तो मैं सिर्फ उसी को देता, ठीक है। अब जब दो या दो क्वेश्चन रहता है ना कि ये आएगा ये आएगा, तो उसको दोनों को पढ़ जाना चाहिए। अब मैं जान रहा हूं कि या तो एडर देगा, या तो इंटीग्रेटर देगा, या तो डिफरेंशिएटर देगा, ठीक है। इसका मतलब इन तीनों में से कोई एक क्वेश्चन आपके एग्जाम में रहेगा ही। जब तीन क्वेश्चन, तीन को टॉपिक पढ़ने से छह नंबर आ रहा है तो हम पहले ही तीनों को पढ़ लेना चाहिए। हम ऐसा ही करते थे कि दो क्वेश्चन मिल रहा है, अरे दो क्वेश्चन में सर बोले हैं एक रहेगा, तो हम दोनों पढ़ जाते हैं, कोई ना कोई तो दोनों में से एक रहबे करेगा, बना देंगे। यस, ऐसे ही पढ़ा जाता है। इन इन तीनों को स्टडी कर लीजिए और आपके पास इंटीग्रेटर, एडर और डिफरेंशिएटर, इन तीनों में से एक क्वेश्चन रहेगा। आप तीनों को इंपॉर्टेंट बना रहे हैं। ये नहीं कि सर हम एकदम तुक्का मारे ना, एक होता है ना, ठीक है, हम लोग मतलब बचपन में बहुत सारी चीजें देखते थे, ठीक है, कहावत नहीं पढ़ते थे और एक गेम खेलते थे, एक दो तीन चार एक दो, हाँ इसका अंगुली आ गया ऐसे, ठीक है, वैसे नहीं करना है, ठीक है। आपको तीनों को स्टडी करना है और तीनों में से एक क्वेश्चन रहेगा। मेरे अनुसार से आप तीनों पढ़ के जाएं और एक क्वेश्चन एकदम कलेक्ट कर लें। एक क्वेश्चन और आया है, why op amp is mostly used as a integrator not differentiator. Op amp का यूज इंटीग्रेटर के रूप में ज्यादातर किया जाता है, डिफरेंशिएटर के रूप में नहीं। ये पिछले दो सालों में एक दो बार क्वेश्चन आया है, एक बार इसका आंसर जरूर पढ़ के जाएंगे, ठीक है।
और अगर आपको लगता है कि इसको आंसर एकदम दो लाइन का आंसर है, दो या तीन लाइन का, इसलिए आप इसको भी एक बार जरूर पढ़ लेंगे। बहुत बार ये टीचर्स इसको इंटरव्यू में भी पूछते हैं कि इंटीग्रेटर ज़्यादातर यूज होता है डिफ्रेंशिएटर के जगह पर, ऐसा क्यों, ठीक है। तो इसका आंसर्स मैं दो, दो या तीन लाइन में मैंने लिखा है, आप जरूर उसको एक बार देख लें। इसलिए प्लीज़ ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन में जा रहा है, ठीक है। तो ये आपके पास इंपॉर्टेंट क्वेश्चन का यूनिट नंबर टू का पूरा लिस्ट हो गया, ठीक है। अब आते हैं यूनिट नंबर <coughs> तीन पे चलते हैं। चलें यूनिट नंबर तीन, यूनिट नंबर तीन स्टार्ट करते हैं। Overview of digital electronics, yes, overview of digital electronics, overview of digital electronics, overview of digital electronics, what is logic gate, yes आएगा। Classify the logic gate, yes, इन दोनों को एक ही क्वेश्चन में डाल दे रहा हूं, ठीक है। क्या क्या बोला मैंने, ठीक है, मेरी बात को ठीक से सुनिए। ओवरव्यू एंड क्लासीफाई, ठीक है, लॉजिक गेट क्या है, ठीक है, and classify logic gate. Logic gate क्या है और लॉजिक गेट को क्लासीफाई करना है। तो लॉजिक गेट क्या है, दो लाइन का तीन लाइन का परिभाषा लिखाया हूं, और इसको क्लासीफाई करेंगे तो तीन भाग में, बेसिक गेट, यूनिवर्सल गेट और ठीक है special gate. Basic gate, universal gate और स्पेशल गेट, यस, ऐसे ही तीनों को क्लासीफाई करेंगे। क्या क्लासीफाई करने बोला है तो क्या मैं एक्सप्लेन करूंगा? नहीं, नहीं, एक्सप्लेन नहीं करना है। ऐसे बहुत बार बच्चे क्वेश्चन पूछते हैं कि क्लासीफाई पूछा है तो एक्सप्लेन कर दे, नहीं। हाँ, यहाँ पर थोड़ा दिमाग इस्तेमाल करना होता है कि आपका क्वेश्चन दो नंबर का है कि छह नंबर का है। दो नंबर का है तो क्लासीफाई करके छोड़ के आ जाना है, छह नंबर का है तो कहना चाह रहा है कि भाई थोड़ा थोड़ा सबके बारे में लिख दो, ठीक है, यहीं पर थोड़ा दिमाग लगाना होता है। Explain basic gate with truth table. Basic gate को ये तो बाबू ये क्वेश्चन अगर छोड़ के आओगे ना हम कूट देंगे, ठीक है। ये क्वेश्चन स्टार लगा करके बोलूं या फिर बोलूं, ये क्वेश्चन बाबू अगर स्टार लगा के बोलूं या फिर बोलूं, ये दोनों में से कोई एक रहेगा एग्जाम में, ठीक है। यानी यूनिवर्सल गेट रहा या बेसिक गेट रहा, ये गेट रहेगा और नहीं तो यूनिवर्सल गेट रहेगा, ये दोनों में से कोई एक क्वेश्चन रहेगा। छह नंबर यहाँ पर आ जाएगा आपको, एकदम फिक्स्ड है, या तो यूनिवर्सल गेट या तो बेसिक गेट। ट्रूथ टेबल के साथ बनाना है और सर्किट डायग्राम भी बनाना है, इलेक्ट्रिकल इक्विवेलेंट सर्किट बताया वो भी बनाना है। तो ये दोनों गेट को पूरा पढ़ जाइए, बस यही दो क्वेश्चन। छह नंबर नहीं आएगा तब हमें एग्जाम के बाद आके बोलिएगा सर छह नंबर नहीं लड़ा इससे, एकदम यही दो क्वेश्चन को अगर पढ़ लेते हैं छह नंबर आ जाएगा आपका। तो सोचिए कितना इंपॉर्टेंट बता रहा हूं कि दो क्वेश्चन में एक लड़ने वाला, इतना इंपॉर्टेंट कि आप इन दोनों क्वेश्चन को पढ़ के जाते हैं तो छह नंबर तो फिक्स्ड है, ठीक। आते हैं आगे के क्वेश्चनों पे। हम्म, चलिए ठीक है, यहां तक लास्ट है। Explain the logical universal exclusive gate. देखिए एक्सक्लूसिव गेट भी मैं लिखा, एक्सप्लेन एक्सक्लूसिव गेट और स्पेशल गेट। स्पेशल गेट को भी थोड़ा पढ़ लीजिएगा, जिसमें मैं एक्सॉर गेट और एक्सनॉर गेट बता रहा हूं, पढ़ लीजिएगा। इंपॉर्टेंट में मैं रख रहा हूं, ये इंपॉर्टेंट है, मैं ऐसा नहीं बोल रहा हूं कि इंपॉर्टेंट नहीं है, प्लीज इसको आप भी पढ़ लीजिएगा। एक्सक्लूसिव गेट को भी पढ़ लेना, एक्सॉर गेट। लेकिन मैंने आपको यूनिवर्सल और गेट और बेसिक गेट के बारे में बोला, वो तो मस्ट है कि रहेगा, रहना ही है, ठीक है। अब ये थोड़ा लगता है कि तीन सबको जब इंपॉर्टेंट ही बोलेंगे तो सर पूरा सिलेबस ही पढ़वा दीजिए आप, ऐसा होता है ना, तो ये थोड़ा कम इंपॉर्टेंट रखिएगा। अगर आपके पास समय कम है और मुझे याद करना है कि तीन क्वेश्चन में सबसे ज्यादा, तो मैंने वेटेज बता दिया कि यूनिवर्सल गेट और बेसिक गेट, ठीक है, एक्सक्लूसिव गेट उसके नीचे। Write short notes on the Boolean algebra, ये क्वेश्चन एकदम छपा हुआ है, मतलब ये क्वेश्चन रहेगा, रहेगा, ठीक है, रहेगा क्वेश्चन, ठीक है, एकदम इंपॉर्टेंट है। बुलियन अलजेब्रा पे शॉर्ट नोट्स लिखने देगा, एक law the what is Boolean algebra, ठीक है, राइट इट्स लॉ या write short notes on Boolean algebra. जब शॉर्ट नोट्स आता है ना तो उसके बारे में लिखना भी रहता है और उसमें जो है, ठीक है, हम लोगों को आ, उसके लॉ के बारे में भी लिखना होता है। सब लॉ नहीं लिखेंगे लेकिन हाँ चार पांच लॉ तो लिख देंगे। Make basic gate with the help of universal gate, ठीक है, उम्मीद कम है लेकिन अगर आप बनाना चाहते हैं, पढ़ लेना चाहते हैं, एक बार पढ़ लीजिए। Make basic gate with the help of universal gate आ सकता है, मैंने इंपॉर्टेंट में रखा है, तो आप क्या करें ना, क्योंकि आप इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पढ़ रहे हैं और आपको कोई हर क्वेश्चन को तैयारी करके जाना है, तो इस क्वेश्चन की भी तैयारी करके जाएं, एक बार नहीं छोड़े, एक बार जरूर जान लें कैसे बनता है। कम, कम से कम बेसिक गेट को यूनिवर्सल गेट से कैसे बनाया जाता है ये जरूर, क्या बोला मैंने, बेसिक गेट को यूनिवर्सल गेट से कैसे बनाया जाता है ये जरूर देख लीजिएगा। बेसिक गेट को बेसिक, बेसिक गेट, ठीक है, को यूनिवर्सल गेट से बनाना है, यूनिवर्सल, यूनिवर्सल गेट से बनाना है, यस, कम से कम इतना जरूर देख लीजिए, ठीक है। बेसिक गेट को यूनिवर्सल गेट से बनाने कैसे बनाया जाता है ये जरूर देख लीजिएगा। आइए, ठीक है, नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। हाँ, लास्ट क्वेश्चन है, ड्रॉ द लॉजिक डायग्राम। ये लॉजिक डायग्राम बनाने के लिए देगा, लॉजिक डायग्राम बनाने के लिए देगा। देखो जनरली इस तरह का क्वेश्चन हम क्लास में भी कराए हैं और वीडियोस में भी ढेर सारी है ऐसे क्वेश्चंस की इनको कैसे हमें डायग्राम में बनाते हैं, बेसिक गेट से कैसे बनाते हैं। बेसिक गेट में तीन गेट थे, universal gate, sorry basic gate में तीन गेट थे, एंड गेट, और गेट और नॉट गेट. तो उन तीनों गेटों का यूज करके इनका हम लोग कैसे कंस्ट्रक्शन करते हैं। जैसे ए देखिए, इसी को दिखाते हैं, ए कॉम्प्लीमेंट है तो यहाँ से ए लिखा, ठीक है, नॉट गेट लिया तो ए कॉम्प्लीमेंट हो गया, फिर बी है, यहाँ एंड गेट ले लिया, ठीक है, फिर ए है, ए से एक तार ले लिया, फिर बी कॉम्प्लीमेंट है, बी से यहाँ तार, बी से एक तार लेकर के फिर नॉट गेट से गुजार दिया, फिर यहाँ एक एंड गेट दे दिया, फिर यहाँ एक और गेट दे दिया। तो अब आपके पास यहाँ नाम ए हुआ, ए बी हुआ, तो यहाँ पर क्या मिलेगा, A complement B plus A B complement, है ना। इस तरीके से आपके पास, ठीक है, पूरा आंसर आ जाता है। बहुत इजी वे में इसी तरीके से मैंने डायग्राम बनाने के लिए सिखाया है, तो इसको एक बार प्रैक्टिस कर लीजिएगा। तो बहुत बार क्या होता है ना, ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन में आएगा, ऐसा फोटो दे देगा, बोलेगा यहाँ पर क्या आंसर होगा, या बोलेगा ऐसा क्वेश्चन दे देगा, बोलेगा फोटो बना के दिखाओ। तो मोस्टली आने की संभावना है ऐसे क्वेश्चनों का, ठीक है। हाँ, इसके आगे एसओपी और एसओ, एसओपी और पीओएस है। देखो एसओपी और पीओएस है, बहुत बार बहुत सारे आप क्वेश्चन बैंक पढ़ते हैं, मैं इस पहले क्लियर कर दे रहा हूँ, सिलेबस में नहीं डालता है। अगर आप एसओपी जानना चाहते हैं मैं बता दूंगा, अदरवाइज मेरे अनुसार से ये इंपॉर्टेंट में नहीं जाता है एसओपी और पीओएस। ये बुलियन अलजेब्रा आगे के क्लासेस यानी ऊपर के सेमेस्टरों के लिए हो जाता है, लेकिन फिर भी अगर आप जानेंगे तो मैं आपको क्लास जब दूंगा इसके पूरे तो उस समय बताऊंगा, ठीक है। अब ये हो गया तीन यूनिट का, क्योंकि ऑलरेडी वीडियोस बहुत लंबी हो जाएगी। दूसरे सेक्शन में हम लोग चौथे, पांचवें, छठे यूनिट का हम लोग इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देखेंगे। अभी हम लोग वन टू थ्री देखे हैं। चलिए पहला पार्ट में आप इसको पूरा प्रिपेयर कीजिए, जहां जहां परेशानी होती है हम लोग डिस्कस करेंगे और हम लोग का पूरा वीडियोस भी बनेगा इस पर। आप एक एक करके सब क्वेश्चन का आंसर्स के साथ मैं आऊँगा आपके सामने। चलिए इसी उम्मीद के साथ कि आपका एग्जाम अच्छा जाएगा। बेस्ट ऑफ लक, बहुत अच्छे से एग्जाम दीजिए। कहीं कोई दिक्कत होती है तो हमसे जरूर कंसल्ट कीजिए। Thank you.